नमस्कार दोस्तों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों केशे हैं आप शुभी उमीद करती हैं कि बगवान शुरी ग्रेंच जुक्या शुर्बाश्य आप शुभी बहुत एच्छे होंगे अपने घर में मंगल मैश्तिती में होंगे जिहां दोस्तों दोस्तो आप शुभी को बता दी कि अब आपका एक और नया श्मय आ चुका है अब आप शुभी के लिए जुनकाल में बहुत ये अच्छे खुश खबरी भगवान ग्रेंच के अशिरबाश्य आपको प्राप्त होने वाले हैं जिया दोसों आपको बता दी कि आज शाम के पांच बज चीज देने वाले हैं जिने पाकर आप खुशी से बिल्कुल ही गदगद हो जाएंगे जिया दोसों बशरती अब आपकी जरुत होती है कि शबी चीजों को बिल्कुल ही प्रेम भावशे लेने का जिया दोसों कि दोसों बहुत शारी से जातक होते हैं कि चीजों को शुनते ही कुछी से उचलने पड़ते हैं और धिंडोरा पीटने लगते हैं लेकिन दोस्तों आपको ये भूल यश्मी बिल्कुल भी नहीं करना है जिया दोस्तों सबसे पले आपको जानना है कि कैसे यह चीज आपको प्राप्त हो शकती है इनके लिए आपको कौन सी बातों का ध्या इमित बताए हैं तो दोस्तों वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा तभी दोस्तों आप इने जान पाएंगे और तभी ये पांच शुब समचार आपके हाथों में होंगी जिहां दोस्तों आप शुबी को बता दियें कि अब आपके जुनकाल में ये चमतकार होने आने वाले हैं भगवान शुब्ध के बता दि कि इन बातों को आप बिल्कुल भी मजाक मत समझेगा कि दोसों भगवान चाहे तो ग्या नहीं कर शकते जो उनकाल में अपने शविवक्तों को वे छण में जीरों से स्वोग तक पहुँशा सकते हैं यह उनकी माया है जी दोसों बश हमें यह करना है कि अच्छे कर्म करना है जी दोसों और जब बगवान का शमय आता है तो दोसों वो किशी न किशी रूप में हमें उनका प्रिणाम देही देता है जिया दोसों और वो शमय अब आच चुका है जब आपके शारी दुखों का अंत होने वाले हैं और जो भी दुख के परिस्तितियों से आप गुजर रहे थे दोसों उन से चुटकर आप मिलकर अब आपको कुशियों का मार्ग दिखाने वाले हैं जिया दोसों आपको बता दें कि कल से आपके जुनकाल की शारी शमश्याओं का अंत हो जाएगा और जुनकाल में शुबी परिकार की शुक्ष मदाएं आपको मिलना शुरू हो जाएंगे जिया दो आप शुबी को बता दें कि अब आपके जिन्दगी में कुछियों की बारिश होने वाली है। यो दोस्तों आपको बता दें कि इंसान सची शर्दाशी भगवान पर बिश्वास करता है। तो दोस्तों भगवान भी उन शबी बिश्वास करने वालों का दिल नहीं तोड़ता जिया दोस्तों चाहे जिसा भी हो भगवान अपने भक्तों की मदद किसी निया किशी रूप में जरूर ही करते ही जिया दोस्तों और ये बात हमने आपको पिछले भी कई वीडियो में बताए है लेकिन दोस्तों आप शिवी को बता दें कि सची शर्दा होना सची बेड़ी चीज है क्यों दोस्तों विश्वा सची शर्दा वो चीज है जिन से हम पत्थर में भी भगवान को प्राप्त कर सकते ही जिए दोस्तों तो दोस्तों अगर आपके अंदर भी शुच्चे भक्ती सच्चे विश्वास है तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में शच्चे मनसी जैसरी गनेजी जरूर लिखेगा दोस्वों भगवान श्री गिनेश जी का अश्म मश्रबात आप शिवी को अवश्य प्राप्त होगा लेकिन दोस्वों आप शिवी को बता दे कि ये अश्मे भगवान श्री गिनेश जी जो चीज आपको देने वाले ही उन्हें आपको शमाल कर रखने होंगे और दोसों ये बात आपको बिल्कुल ही अपने ही अंदर रखना है ये बात कहीं पर भी आपको नहीं धिंडोरा पिटना है कि दोसों जहां भी आप इन बातों को धिंडोरा पिटते हैं तो दोसों वहीं शे आपकी जुनकाल की बुरे दोर की शुरुवात होती है आपके दु दोस्तों ये बात बिल्कुल ही आप अपने ही मन के अंदर अपने दिल के अंदर छुपा कर रखें दोस्तों वीडियो को शुरूश लेकर अंतर तक ध्यांश देखें ये आपके जिम्यदारी होगी तो आई दोस्तों बात करते ही कि भगवान श्री ग्रेश जी कैसित पाशी आज शाम पांच बज़े के बाद आपके जुनकाल में वो पांच बड़ी शुव समचार कौन-कौन शी है। कोई लक्ष आपकी आँखों से ओजल हो सकती है। परते कारी को ठंडे दिमाग से सोच विज़ार करके ही करें। साथी बचों की शुमस्याओं के श्रमधान में अपना अवश्य सयोग दें। ये आपके लिए आवश्य होंगे। और इसकी प्रांद दूसरी ये श्मय आप के लिए तकलिफ दायक हो रही थी। दोस्तों उनको जीवन से दूर करना आपके लिए श्मय शंबाव हो सकता है। दोस्तों आपको बता दें कि जिवन सेली में बदलाव लाने के लिए आपके प्रतनी श्मय जारी रहेंगे। फिर वी वक्त का लिहाज याद रखना भी आ पर्वित महसुत करेंगे। खर्चों के दिखता भी रहेंगी प्रंतु ये खर्चे कुछ बहतर और भई श्मंदी सुवी जनाओं के लिए होंगे। इसलिए घवराए नहीं। और इसके साथी दोस्तों कभी-कभी आपका शंकलानों श्रवाव बंते कारियों में जुकाव दोस्तों खुद को आर्थिक शौबरूप से शवल बनाने के आपकी कोशी से शवल हो रही है। लेकिन दोस्तों केवल पेशों की तरफ ही ध्यान देने की वज़शी व्यक्तिकत बातों को नदर अंदाज करना आपकी रियेश में भईश में तकलिफ दायक रह सकता है। इस समाजिक सहंस्ता में आपके अच्छे सहयों की वज़शे आपका यश में मान शमान भी बढ़ने वाले हैं। आप अपने दिंचरिया से हटकर कुछ नए किरिये कलापों और ज्यान वर्थक बातों को शिकने में भी अपना शमय वयतित करेंगे। आपके व्यक्तिकत में समस्या के कारण आपको अपनी कुछ जनाने अस्तगित भी करनी पर सकती है किसी नईदिकी रिष्तिदार से शम्मदित कोई असुप सुचना मिलने शी मन में कुछ जो है वेराग्य जिसी इस्तिती भी उत्तवपन हो शकती है। अश्क साथी दोस्तों ये शमय आपके लिए कि आपकी किशी गलती की वज़श ये ही आपको यह असफलता मिली है। इसे मिटाने की कोशिच आपको फिर शेक करनी होगी। और इसके साथी दोस्तों आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों ये शमय कापी शमय बाद घर में मेहमानों के आगमन शेख खुश् प्रयाश कर रहे हैं इसके शकार्त में जल्द ही आपके शामने आएंगे। इसके प्राहत दोस्तों ये आवांजित लोगों से कुछ दूरी बनाकर रखने आपके लिए उचित रहेंगे। कुछ लोग आपकी छवी को खराब करने का शमय प्रयाश भी करेंगे। अपना व आत्मक हो रही हो तो दोस्तों अपने आज पास की उर्जा को बनने की कोशिट करें। जिन व्यक्ति से अधिक दिनकार्तमकता प्राप्त होती है। इसे लोगों से कुछ दिनों के लिए दूरियां बनाकर रखें यह आपके लिए बैतर होंगे। आपको मिल रहें जो है आपको कारिव शमंदी रूप रेखा बना लेना चाहिए। ताकि दोस्तों समय का अधिक से अधिक फाइदा उठाए जा सके। परन्तु नोकरी तता वाईशाय में ध्यान रखें कि किसी परकार की वैस्ता में कोई दिक्कत भी आशकती है। इसका आपको ध्यान रखने की आशकता होंगी। इसके साथी दोस्तों वाईशाय की बाधाएं काफी हद तक आपकी दूर भी होंगी। प्रन्तु आर्थक इस्ति मद रहने की वज़िशे आत्मिश्वास भी आपका थोड़ा साथ डगमगा शकता है। लेकिन यश्मी आपको धहरे कादामन थामते वी आ हासिल करेंगे। इसके साथी दोस्तों यश्मी आपके केरेट के लिए समयोंगे आपके वाईशाय के लिए समयोंगे। दोस्तों आपको बता दें कि शरकारी शुवात व्यक्तियों को अपनी मन पसंद ऑथर्टी मिलने से सुब सुचना आपको प्राप्त होगी। जिसमें प्रमोशन की भी उम्मिद है। वाईशाय में यश्मी समय है आपके लिए अतिरिक्त आय की भी सुब इस्ततियां बढ रही है। और इसके साथी दोस्तों यश्मी आपके वाईशाय के लिए समयोंगे। दोस्तों आपको बता दें कि नोकुरी और बिजन श्मी का महाल जो ह रखता है कि गोई दिकत आने पर आप अपने वश्रूलों और फिर स्रिधांतों से कुछ समझोता भी कर सकते हैं और अगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें तो दोस्तों यह श्रूमे पारिविरिक जीवन ठीक रहेगा जीवन साथी के श्वात को लेकर कुछ चिंता रह च्वक्ति है परन्तु घर के विश्ता सुचा रूरूप से शलती रहेंगी और अपने जीवन ठीक पारिविरिक जीवन हंती पर नहीं पढ़ने देंगे वर श्रूमे आपके लव्लाइफ के लिए लिए पारिविरिक समय में होगे दोस्तों आपके बाता दें कि अफ्यर्ष के मामलों में आपको यश्मी शावधान रहने की आउशकता होंगी अपनी कोई गुप्त बात बाहर आशकती है जिसका दूस प्रभाव आपके बैवाई की जीवन पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों यश्मी इन शावधान रहने की आपको आउशकता होंगी गर का माहल भी शांती पूर्ण और खुश्णमा बना रहेगा प्रंदू जो इन साथी के शाथ किसी मुद्दे को लेकर हलकी फुलकी नौक जोंग हो सकती है तो दोस्तों यश्मी आपको इन सभी चीज़ों को लेकर शावधान रहने की आउशकता होंगी शाथी अगर स्व पास के लिए दोस्तों आपको बताते हैं कि शिर में भारीपन तथा मनोगल में कमी मैसूर करेंगे आत्मसक्ति बढ़ाने के लिए आपको यश्मी ध्यान और मेडिशन का शहरा लेना चाहिए